हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS star classes के एक और शानदार वीडियो में। आज हम paryayvachi देखेंगे, paryayvachi का बात करेंगे। जैसे हम हाथी का paryayvachi देखेंगे, वैसे ही हमें लगता है फाइव पार्ट होगा, पार्ट फाइव होगा जहाँ तक। हाथी का देखेंगे paryayvachi। इसे द्वीप कहते हैं। हाथी को क्या कहते हैं? द्वीप, क्योंकि ये दो बार पानी पीता है। क्या होता है? दो बार पानी पीता है। कैसे दो बार पीता है? एक बार अपने सूंड में लेगा पानी को, फिर इसके बाद उसका पान करेगा अपने मुंह में, तब इसीलिए इसको द्वीप कहा जाता है हाथी को। गजेंद्र, गजेंद्र, गजेंद्र हाथी को क्यों कहा जाता है? गजेंद्र हाथी को इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक पहले गजेंद्र नामक एक राजा हुआ करते थे, जिसके ऋषि के श्राप के कारण, एक क्रोधित ऋषि थे, उनके श्राप के कारण ये पूर्व जन्म से ही आज भी हाथी के, हाथी की के रूप में रह रहे हैं, क्योंकि हाथी का जीवन व्यतीत कर रहे हैं। पहले एक राजा थे गजेंद्र, क्या थे? एक राजा थे। उस समय एक क्रोधित ऋषि थे, इनको श्राप दे दिए थे, तो जो उस श्राप से आज भी ये हाथी का जीवन व्यतीत करें, हाथी की तरह ये जीवन अपना व्यतीत कर रहे हैं, इसीलिए इनको गजेंद्र कहा गया है। मदकल, मदकल, मदकल का मतलब होता है जैसे बावला जिसको कहते हैं, मतवाला। हाथी क्या होता है? मतवाला होता है। मतवाला होने के कारण इसको मदकल कहा गया। हाथी चलता है ना पूरा मतवाला की तरह, हमेशा मस्त होकर चलता है, इसीलिए मदकल कहा गया है। कुंजर, कुंजर आप जान ही रहे हैं, हाथी को कहते हैं। एक महाभारत में एक श्लोक था, अश्वत्थामा मारा गया, मतलब एक कथन था, अश्वत्थामा मारा गया, अश्वत्थामा मारा गया, नर हतो व कुंजर, नर हतो व कुंजर, तो ये कुंजर आपका हाथी हुआ। करिवर, करिवर, करी माने होता है हाथी होता है, करी मतलब हाथी होता है, ऐसे आप समझ लें करिवर। कर मतलब जिसके पास सूंड हो, जिसके पास सूंड होता है वो हाथी होता है। कर माने होता है सूंड, कर माने किरण भी होता है, कर माने सूंड भी होता है। करिवर ऐसे समझ लो, करिवर मतलब हाथी होता है। करीस माने कर से, करी माने भी हाथी होता है, करीस बने, करी से करीस हो गया, करीस माने हाथी होता है। वारण, वारण आप देख रहे हैं, जिससे हाथी को, हाथी को हाँका जाता है। जो ऊपर बैठते नहीं हाथी, किसको क्या बोलते हैं जो ऊपर बैठते हैं? पिलवान बोलते हैं हमें जहाँ तक है। वो क्या करते हैं हाथी को, उससे एक होता है ना, उससे हाथी को हाँकते हैं। करी, करी माने हाथी होता है। इभ, इभ माने हाथी, एक होता है इभ और एक होता है इभी। इभी मतलब हथनी होता है, हथनी, ये हथनी।
ये भी मतलब हथनी होता है। समझ में आया? यार पसीना हो रहा है। कम्बुक, कम्बुक भी होता है जिसे लगभग हाथी को क्या किया जाता है, हाँका जाता है। कम्बुक माने हाथी होता है। दंती, इसके दांत होते हैं, दो दांत, और ये दांत क्या होता है, विशेष दांत होने के कारण इसको क्या बोला जाता है, कम्बुक बोला जाता है हाथी को। कम्बुक नहीं, कम्बुक नहीं, इसको क्या बोला जाता है, दंती। विशेष दांत होने के कारण इसको क्या बोला जाता है, क्योंकि दो दांत, ये दांत बहुत महंग बेचते हैं, लाखों में बेचते हैं, इसीलिए इसको दंती के नाम जाना जाता है हाथी को। कुंभी, कुंभी, कुंभी भी क्या होता है, हाथी होता है, कुंभी। गयंद, क्योंकि दिशाओं का हाथी होता है, दिक गयंद एक होता है, एक दिशाओं का हाथी होता है, उसी से बना है गयंद। दिशाओं के हाथी होने के कारण इसको गयंद बोल दिया गया। बितुंड, बिटुंड मतलब इसके सूंड होते हैं ना, बिटुंड, जो सूंड होते हैं उसको टुंड बोला, टुंड देखते हैं ना इस सूंड को क्या बोला जाता है, टुंड, तो इसीलिए इसको बिटुंड बोला गया है। सूंड होने के कारण इसको बिटुंड बोला गया है। सिंधुर, अब इसका एक कथा है, एक कहानी है सिंधुर में, एक कहा गया है कहावत कि जैसे जब शिव भगवान ने गणेश भगवान का क्या किया था, मस्तक जब कट कर दिए थे अपने त्रिशूल से, तब क्या किया, पार्वती क्रोधित हो गई। पार्वती जी क्या हो गई थी, क्रोधित हो गई। तो उन्होंने क्या कहा, मेरे पुत्र को चाहे जैसे जीवित करो। तब शिव ने क्या किया, अपने जो शिवगण थे उनसे कहा कि जाओ, जो जो सबसे पहले मस्तिष्क मिलेगा उसी मस्तिष्क को लाना और मैं तब जीवित कर दूंगा। तो मस्तिष्क मिलता है किसका, हाथी का। हाथी का मस्तिष्क मिलता है जिसके सर पर क्या लगाया होता है, सिंदूर लगा होता है। किसके, उस मस, उस जो हाथी का सिर रहता है, उस हाथी का सिर ये काट के लाते हैं तो उस उस हाथी के मस्तक पर सिंदूर लगा होता है। सिंदूर लगा होता है और पार्वती क्या करती हैं, आशीर्वाद अपने पुत्र को आशीर्वाद दे देती, क्योंकि जीवित कर देते हैं, क्योंकि अब उनका मस्तिष्क जो हो गया हाथी का हो गया है, हाथी के सिर का, तो वो जी शिव जी जीवित करते हैं। तो पार्वती जी उनको गणेश, अपने पुत्र गणेश जी को आशीर्वाद देती हैं कि तुम्हारा कोई भी पूजा अगर करेगा तो वो सिंदूर के साथ में करेगा, इसीलिए इनको सिंदूर कहा जाता है। मस्तिष्क हाथी को सिंदूर के नाम से भी जाना जाता है। मतंग मतवाला होता है। ऐरावत, ऐरावत किसका, ये इंद्र का हाथी था। जब समुद्र मंथन हो रहा था, क्योंकि चौदह रत्न निकले थे, उस समय एक ऐरावत भी निकला था। तो ऐरावत क्या, इसका वाहन किस, किनका वाहन हुआ, इंद्र का वाहन हुआ। तो इन्होंने कोई लिया नहीं, तो इंद्र कहें ये मुझे दे दो, तो ऐरावत इनका हाथी था। किसका, इंद्र का।
ऐरावत क्या था? इंद्र का हाथी। तो अब सिंह का देखते हैं। सिंह का paryayvachi हरि, क्योंकि सिंह जो शेर होता है वो हमारे प्राणों का हरण करता है। जंगल में कोई भी हो उसको उसके प्राणों का हरण कर लेता है, मार देता है, इसीलिए इसको हरि कहा गया है। नाहर, नाहर माने शेर होता है, बहुत नाहर जिसको हरण कर ले, नाहर मार दे। और नाहर एक मूवी आई है सनी देओल की, उसको आप देखेंगे उसमें क्या दिखाता है? शेर मतलब बाघ दिखा, शेर दिखाता है, सिंह दिखाता है। इसे वैसे समझ लो नाहर, नाहर मतलब शेर होता है। सनी देओल की मूवी को समझ लीजिए नाहर। पंचनख, इसमें क्या होते हैं? पांच नख होते हैं। नख माने पांच नाखून होते हैं। पांच नाखून होने के कारण इसको पंचनख कहा। केसरी, केसरी मूवी देखे हैं ना आप, केसरी अक्षय कुमार वाली, उसमें केसरी माने भी शेर होता है, मतलब शेर की तरह लड़ो, हार मत मानो। मृगेंद्र, मृगेंद्र, मृग का क्या है? मृग माने पशु होता है, इंद्र माने स्वामी, मतलब ये समस्त पशुओं का क्या है? स्वामी है। मृगेंद्र इसीलिए इसको कहा गया है। किसको? शेर को, सिंह को। मृगराज, मृग माने क्या हुआ आप जान ही रहे हैं, पशु, राज मतलब स्वामी। ये पशुओं का क्या है? मृगेंद्र, मृगराज, ये सब सेम है। मृगपति, मृग का क्या पति, मतलब मृग को मारकर मारकर खा जाता है, इसीलिए इसको मृगपति कहा गया है, क्योंकि ये मृग का स्वामी है। मृग को कहीं भी, हिरण को कहीं भी देखा उसको दौड़ा कर मारता है शेर, इसीलिए इसको मृगपति कहा जाता है। शार्दुल, शार्दुल जान ही रहे हैं, शार्दुल मतलब सिंह होता है। शार्दुल मतलब ये शार्दुल उसमें नहीं थे, शार्दुल ठाकुर क्रिकेटर, ऐसे समझ लो ना, क्रिकेटर। शार्दुल मतलब ठाकुर, जो शार्दुल ठाकुर थे तो उससे समझ लेना शार्दुल माने सिंह होता, शेर होता है, वो शेर थे, इसीलिए ये शार्दुल मतलब शेर। वनराज, वनों के राजा, वनराज, इसके वनराज का, क्योंकि वन के राजा हैं शेर। हर एक जानवर से क्या करते हैं? जीतते हैं, युद्ध करके परास्त कर देते हैं हर एक जानवर को, इसीलिए इसको वनराज कहा गया, वनों का राजा। अब देखते हैं गाय, गाय का paryayvachi देखते हैं। गाय का paryayvachi देखते हैं गौ। गौ, गाय हमारी क्या होती है? गाय हमारी माँ है, समझ माता बोलते हैं। गौ, गौ से गाय, गैया, गैया, कृष्ण भगवान गैया चराते थे। सुरभि, सुरभि देखिए, एक सुरभि मतलब होता है सुगंध, लेकिन आप जानते रहिए सुरभि मतलब इसमें तो गाय है, लेकिन ये सुरभि बड़ी की मात्रा अगर सुरभि पर लग गया तो क्या हो जाता है, उसका सुगंध हो जाता है, सुगंध। ये सुरभि मतलब गाय, ये नालंदा के बुक में दिया गया है। सुरभि मतलब गाय, और बड़ी, वैसे तो बड़ी भी, बड़ी की मात्रा लगने पर भी होता है सुरभि माने गाय। ये अब वैसे बुक में दिया है, सामान्य बुक में। वैसे सुरभि ये नालंदा के बुक में दिया गया, सुरभि मतलब गाय होता है, समझ रहे हैं। और ये सुरभि मतलब सुगंध होता है, यह बड़ी की मात्रा लग गया, सुरभि माने सुगंध। और नालंदा के बुक में यही दिया है, सुरभि छोटा वाला, सुरभि मतलब गाय होता है। भद्रा, भद्रा क्यों इसको कहा गया गाय को? क्योंकि जैसे गाय हमारी माँ के रूप में होती हैं, गाय को माँ बोला गया है, इसीलिए भद्रा मतलब सबका कल्याण करती है। मतलब माँ क्या करती हैं, अपने बच्चों का कल्याण करती है, पालन पोषण करती हैं। उसी प्रकार इसको भद्रा नाम का दिया गया है, कल्याण। गाय को भद्रा कहा जाता है, सबका कल्याण करती हैं। धेनु, धेनु मतलब भी गाय होता है। वृषभी, वृषभ, ये देखिए वृषभ मतलब होता है बैल, वृषभ मतलब बैल और वृषभी मतलब गाय। ये समझिए, वृषभ माने बैल, वृषभी माने गाय। गौरी, गौरी, गौरी मतलब भी गाय होता है। जैसे गाय का गोबर यूज़ नहीं किया जाता है पूजा करने के लिए, उसमें गोबर को बनाया जाता है गणेश भगवान, इसीलिए गौरी गणेश बनवाया जा, बनाया जाता है, इसीलिए गौरी कहा जाता है गाय को। समझ गए। सेना देखते हैं, सेना का paryayvachi। सेना ये आपको रटना पड़ेगा, जैसे अनेक, अनी हुआ, अनेक, अनी माने सेना, क्योंकि सेना हमेशा साथ में चलती है, अनी कहा गया इसलिए। अनीक, अनी से अनीक बना। वहनी, जो सेना चलती है वहन करके चलती है, हमेशा एक साथ में चलती है, वहनी। और सैन्य, सैन्य मतलब सेना। लश्कर, लश्कर माने पूरा सेना, जो सारे युद्ध में नहीं होते, जिसको लश्कर बोला जाता है। कहते हैं कि पूरे लश्कर को ये परास्त कर सकता है। कौन? जैसे मान लीजिए कृष्ण हुए, ये समझ लीजिए पूरे लश्कर को एक बार, अर्जुन क्या हुए, कर्ण क्या हुए, ये सब एक बार पूरे लश्कर को मतलब पूरे सेना को परास्त कर सकते हैं, इसीलिए लश्कर माने सेना होता है। कटक, कटक भी इसमें सेना होता है, क्योंकि जब सेना चलती है तो आवाज़ पैर का आता है कटक, कट कट कट, इसीलिए कटक बोला। दल, दल माने जान ही रहे हैं, दल माने होता है समूह, समूह सेना क्या है, समूह, समूह के रूप में चलती है। चमू, चमू याद रखिएगा, चमू, चमू क्या होता है, चमू, चमू माने सेना होता है। फौज, फौज हमेशा साथ में होते हैं, फौज में लड़ा जाता है, जाते हैं लोग, सेना लोग। अनीकनी, अनेक से अनीकनी। कुमक, कुमक एक हुआ कुमक, कुमक मतलब भी होता है सेना, याद रखिएगा कुमक। अब देखते हैं हथनी का paryayvachi देखते हैं। हथनी का इभी, इभी मतलब भी हथनी होता है। इभ माने, इभ मैंने यहाँ बताया, इभी मतलब हथनी और इभ माने हाथी। एक होता इभ्या, इभ्या, इभ माने हाथी होता है, इभ्या बन गया है या लग गया है, आ का मात्रा लग गया है तो हथनी हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो जाता है। करेड़ू, कर माने हाथी, करेड़ू माने हाँ बन गया, ऊ का मात्रा छोटा लग गया है तो इससे स्त्रीलिंग हो जाता है। करेड़ू मतलब हथनी। मलाका, मलाका मतलब मलाका, मलाक से क्या हुआ? हाथी। समझ लीजिए ये ट्रिक के माध्यम से है। मलाका मतलब हथनी हो, क्योंकि आ का मात्रा लग गया। जैसे यहाँ इभ्या, इभ्या लगा ना तो स्त्रीलिंग बना, वैसे मलाका स्त्रीलिंग बन गया। हस्तनी, हस्ती माने हाथी होता है। ये देख रहे हैं हस्ती बड़ी का, ये हस्ती यहाँ लिखवाए हैं कि नहीं? हाथी नहीं लिखाए हैं। हस्ती, ये देख लीजिए, हस्ती, हस्ती मतलब हाथी होता है। और हस्तिनी जब लग गया, छोटी की मात्रा हो गया तो क्या हो गया? हस्ती बड़ा, हाथी क्या होती है? बड़ी होती है। और हस्तिनी स्त्रीलिंग हो गया तो इसलिए हथनी हो गया। नागांगना, नागांगना ये इंपॉर्टेंट है ज़्यादा। हस्तिनी, हाथी ये सब इंपॉर्टेंट है। नागांगना माने हथनी होता है। स्त्री का paryayvachi देखते हैं। स्त्री को नारी कहते हैं, आप लोग जान ही रहे हैं, स्त्री को नारी कहते हैं। नारी। अंगना, क्योंकि बड़ी सुंदर वाली होती हैं, इनकी अंग क्या होता है, इनका अंग क्या होता है? बहुत सुंदर होता है, इसलिए इनको अंगना कहा गया है। स्त्री को बहुत सुंदर दिखने के कारण इनको अंगना बोला जाता है। अबला, पहले समाज में लोग इनको अबला बोलते थे, लेकिन अब मान लीजिए क्योंकि ये उस योग्य नहीं होती थी, इसीलिए इनको अबला बोला जाता था। ललना, ललना बहुत प्यार से लोग इनको ललना बोलते हैं। स्त्री को प्यार से क्या बोलते हैं? ललना, इसीलिए ललना इनको कहा जाता है। तनु अंगी, तनु धन अंगी, तनु धन अंगी, तनु मतलब पतला, तनु मतलब पतला होता है, अंगी मतलब पतले अंग वाली होती हैं, तनु अंगी इसलिए कहा। स्त्री क्या होती हैं? पतले अंग वाली होती हैं, इसीलिए इनको क्या बोला गया है? तनु अंगी, तनु तनुअंगी बोला गया। सुंदरी, बहुत सुंदर होती है, सुंदर दिखने का अगर इनको सुंदरी बोला जाता है। किसको? स्त्री को। योषित, ये वेद में इसका नाम वर्णित किया गया है, योषित का वेद में इसका नाम वर्णित किया गया है, योषित। कोमल अंगी, कोमलांगी, कोमल अंगों के कारण इनको स्त्री बोला जाता है। इनके अंग क्या होते हैं? बहुत सुंदर कोमल होते हैं, इसीलिए इनको कोमलांगी बोला गया है। प्रमदा, प्रमदा, प्रमदा। कांता, कांता स्त्री को बोला जाता है। कांता कहते नहीं, कांता इधर आओ, स्त्री को, एक कांता इधर आओ। रमणी, क्योंकि रमण किया जाता है।
रमणी इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनमें रमण किया जाता है, इसलिए इनको रमणी कहा गया। तीय तीय, त्रिया, तीय से ती मतलब स्त्री, त्रिया माने भी स्त्री होता है। और प्रिया क्योंकि बहुत प्रिय होती हैं, बहुत प्रिय दिखती हैं, इसीलिए इनको प्रिया कहा गया। वनिता, वनिता मतलब स्त्री होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वनिता, रमणी, ये सब इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। रमणी स्त्री को, वनिता स्त्री को बोलते हैं, वनिता, वनिता, प्रिया, त्रिया, समझ गए। प्रमदा भी स्त्री को बोलते हैं, ये आप जानते रहिए। रात्रि का देखते हैं, राका, राका बोलते हैं रात्रि को। राकापति, राकापति किसको कहा जाता है? राकापति चंद्रमा को कहा जाता है, मतलब राका माने रात, जो रात का पति हो, रात का स्वामी हो, कौन? चंद्रमा। इसी से बना है राका, राका माने रात, समझ गए। राका मतलब रात। फिर इसके माने निशा, निशा माने भी होता है रात। कैसे? क्योंकि एक निशाकर होता है जो रात को क्या करता है? किरण देता है। कौन? चंद्रमा। निशाकर बना है तो निशाकर से निशा बन गया है, कर को हटा दिया है तो निशा बन गया, निशा माने रात। रैन बसेरा, जब बजरंग बली आ रहे थे, काले नेम के पास आए थे, काले नेम ने बुलाया तो वो काले नेम ने कहा यहाँ पर रैन बसेरा, क्योंकि रात का तुम विचरण करके आए हुए तो यहाँ बसेरा कर कर लो। रैन माने रात होता है। निशी, निशी मतलब रात ही, निशा से निशी हो गया है, समझ गए। निशिकर, निशा से निशी बना है, निशी माने भी होता रात। विभावरी, विभावरी, बीती विभावरी मतलब रात बीत चुकी है, बीती विभावरी, रात बीतने के कारण इसको विभावरी कहा गया, मतलब विभावरी माने रात होता है। रजनी माने रात, रजनी, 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 एक रजनीचर होता है माने जो रात का विचरण करता है, कौन? चोर जिसको बोलते हैं। इसे रजनी से बना है रजनीचर, रजनी से रजनीचर, रजनी माने होता है रात, और रजनीचर माने जो रात को विचरण करता है, और रजनी माने रात। छपा, छपा माने होता है रात, अंधकार जिसको बोला छपा, कहता नहीं छपा अब आ गई है, अंधियारा हो गया है, तो उसको छपा बोला जाता है। त्रियामा, जो इसकी तीन प्रहार होते हैं, रात में कितने प्रहार? तीन प्रहार, इसीलिए त्रियामा बोला गया है, मतलब जो चली जाती है, त्रियामा मतलब जो चली जाती है। यामिनी मतलब, यामिनी मतलब क्या होता है? ये त्रि, त्रियामा मतलब जिसमें तीन प्रहार होते हैं। यामिनी मतलब जो चली जाती है, यामिनी मतलब जो चली जाती है। सरवरी, सरवरी, सुबह का शत्रु कौन है? सुबह का विपरीत क्या है? रात, इसीलिए इसको सरवरी बोला गया है। सरवरी, सरवरी, सरवरी माने रात होता है। और राक्षस का paryayvachi देखते असुर, सुर माने देवता, आ माने जो देवता नहीं है, राक्षस, असुर। क्या करते हैं असुर? खा जाते हैं किसको? आदमी, मनुष्य को। धनुज, धनु धन जा, दनुज मतलब क्या हुआ? दानव, दानव, दनुज, दनुज माने राक्षस, दानव। दनुधन आ मतलब इससे बन गया है दानव, दानव, धनुधन आ, दानव जान ही रहे राक्षस को बोलते हैं। मनुजात, मनुजात, मनुज धन आ, मनुज धन अद, मनुज धन अद बोला जाता है। जैसे यहाँ देखिए, मनुज धन अद, अद माने होता है खाना, और मनुज मतलब होता है मनुष्य, मानव। मानव को क्या करता है? ये खा जाता है, इसीलिए मनुजात बोला गया है। मानव का भोजन राक्षस करता है, इसीलिए मनुजात बोला गया। रजनीचर, रजनीचर किसको? जो रात को विचरण करते हैं, रजनीचर इनको भी बोला जाता है, राक्षस को, समझ गए। और रजनीचर चोर को भी बोला जाता है, क्योंकि वो भी रात को ही चुराते हैं सामान को। तमचर, तमचर क्या हुआ? तमचर, तमचर मतलब क्या होता है? रात हो, तम माने अंधकार, चर जो अंधकार में विचरण, जो रात का विचरण करते हैं उसे भी चर, तमचर कहा जाता है। मतलब राक्षस, राक्षस लोग क्या करते हैं? तम माने अंधकार होता है, अंधकार में ये विचरण करते हैं, इसलिए तमचर। दैत्य, दिति धन या, दिति, दिति धन या, तो इससे दैत्य बन जाता है, समझ गए। दिति धन या मतलब दैत्य, दैत्य माने दानव जो होता है राक्षस। हवा का देखते हैं, पवन, पवन आप लोग जान ही रहे हैं। पवन कौन थे? हनुमान जी के पिता थे, तो इसलिए पवन, पवन माने जो हवाएं चलती। मारुत, मारुत किसको कहा जाता था? मारुति, मारुति माने किसको कहा जाता था? हनुमान जी को, तो उससे बन गया मरुत। मरुत माने हवा, क्योंकि हनुमान जी हवा के साथ में उड़ते थे। जब पवन जी उनको साथ में ले जाते थे उड़ाने के लिए, तो ये हवाओं के साथ में उड़ते थे ये पवन जी, क्योंकि पवन देवता के द्वारा ये हनुमान जी क्या किए थे? सीखे थे। पवन द्वारा, उनके पिता के द्वारा इनको सिखाया गया था उड़ने का तरीका। तो, तो मारुति क्या थे? मारुत से मरुत बना है, मतलब मरुत माने हवा, और मारुत अलग हो जाएगा, मरुत है, आक मात्रा नहीं रहेगा। अनिल, अनिल माने हवा होता है। समीर, क्योंकि समीर बहुत अच्छे से बहता है, समीर मतलब एकदम खुशहाली से बहता है, मस्त होकर बहता है, इसलिए समीर कहा गया। वात, क्योंकि हम जब बात करते हैं तो हमारे मुंह से हवा निकलती है, वायु निकलता है ना, इसीलिए वैसे समझ लो कि हवा, वात माने हवा। बयार, बयार कितना अच्छा बह रहा है, कहते नहीं कि ये देखो बयार कितना अच्छी, कितनी अच्छी ये हवाएं चल रही हैं, कितनी अच्छी ये बयार चल रही है, इसीलिए बयार माने का हुआ? हवा। आँख, आँख का paryayvachi लोचन होता है। लोचन, लोचन किसको बोला जाता है? नेत्र को। लोचन नेत्र को बोला जाता है।
लोचन राम चले, एक कहावत था, ध्यान नहीं आ रहा है। लोचन मतलब नेत्र होता है। अम्बक अम्बक माने आँख आँख होता है, अम्बक मतलब आँख। चक्षु चक्षु माने नेत्र होता है, ये याद रखिएगा। लोचन माने नेत्र, अम्बक माने नेत्र, चक्षु जिससे हम अपनी आँखों से देखते हैं, इसीलिए इसको चक्षु कहा गया है। नयन नयन माने नेत्र, जो हमारे नीले नीले जो काले काले नेत्र होते हैं। विलोचन जिसके द्वारा देखा जाता है, विलोचन किसके द्वारा देखा है? हमारे नेत्र के द्वारा देखा जाता है। दृग, ये दृग इंपॉर्टेंट है, विलोचन दृग ये सब ने, दृग मतलब होता है नेत्र। अच्छी, अच्छी क्या हुआ? नेत्र। अच्छी हमारे ऊपर क्या है? अच्छी हमारे चेहरे के ऊपर क्या? अच्छी, अच्छी माने होता है नेत्र। चख कहते हैं ना चख, हमारी आंखें क्या करती हैं? हमेशा चक चक करती रहती है, इसलिए इसको चक कहा गया, चख कहा गया है। ये हमेशा मुलमुलाते रहते हैं ना आँख को लोग, तो ये ऐच्छिक क्रिया है, तो इसीलिए इसको चख कहा गया है। चश्म, चश्मा जिस पर लगाते हैं, चश्मा कहाँ लगाते हैं? आँखों पर, तो इसीलिए इसको चश्म कहा गया। चश्म से चश्म माने नेत्र होता है। नयन, नयन बसेरा, नयन, नयन मतलब नेत्र, हमारे नेत्रों नेत्रों का बसेरा हो गया है किस पर, ये नयन होता। अदिन, अदिन मतलब भी होता है, जहाँ तक हमें पता है, ये दिया नहीं था, इसको लिखें। अदिन मतलब नेत्र होता है। इसको अगर देखना हो तो इस paryayvachi को सर्च करके देख लेना। अदिन, अदिन मतलब नेत्र होता है, ठीक है। अदिन जो दिन में, क्योंकि दिन हम नेत्र के द्वारा हमें दिन ही में दिखाई देता है, इसलिए अदिन उसको बोला गया है। मित्र सहचर, क्योंकि मित्र हमारे हमेशा साथ में चलते हैं, इसीलिए सहचर बोला गया है। मित्र हमेशा हमारे, हमारा साथ देते हैं, इसीलिए सहचर बोला गया है। मतलब साथ विचरण करने के कारण इनको सहचर कहा गया है। मीत, मीत हमारे मित्र क्या होते हैं? बहुत अच्छे होते हैं, इसलिए मीत बोला गया है। कोई भी काम, जिस प्रकार सुदामा और कृष्ण की मित्रता थी, कितनी अच्छी मित्रता थी, हर एक काम करते थे, उनके लिए वो भी जीवित रहते थे, उनके लिए वो भी जीवित। मित्र ऐसा होना चाहिए जो हमारे सुख दुख में काम आए, मित्र वैसा ही बनाओ। वयस्क, क्योंकि मित्र जो बनते हैं वो क्या बनते हैं, किस समय? वयस्क समय, जब उनकी इंटर हाई स्कूल टेन के बाद जब वो बनते हैं तो उसमें उस समय मित्र बनते हैं। हाई स्कूल या इंटर में मित्र बनते हैं उस समय, अच्छे मित्र बनते हैं, एक समझदार मित्र उस समय बनते हैं। वयस्क, उनकी एज क्या होती है? चौदह से पंद्रह साल के बीच में वो क्या हो जाते हैं, एक अच्छी मित्रता का वो एक अच्छी मित्रता का निर्माण करते हैं, एक अच्छी अच्छी मित्रता बनाते हैं। सुहृद, क्योंकि मित्र जो होते हैं वो हृदय से बनाते हैं। जो मित्र हृदय से बना लिया अपने मित्र को, वो समझ लो उससे अच्छा कोई मित्र है ही नहीं। आज के समय में मित्रता कहाँ, लोग नौटंकीबाजी करते हैं, क्या करते हैं? नौटंकी करते हैं। मित्र बनाओ, ऐसा मित्र बनाओ जो तुम्हारे हर एक समय, हर एक साथ खड़ा रहे, इसीलिए मित्र बोला जाता है। सुहृद, हृदय से मित्र बनाओ। जिस प्रकार सुदामा ने कृष्ण ने कृष्ण ने सुदामा को अपना मित्र माना था, सुदामा ने कृष्ण को माना था, उस प्रकार मित्र होना चाहिए। आज के समय में सब लोग अपना काम निकाल लेते हैं, काम ख़त्म। वो मित्र नहीं होते हैं जो मौके पर काम न दें। विष का देखते हैं, माहुर माहुर कहते हैं नहीं, विष माहुर, उसको ले जाकर माहुर पिया दो, माहुर खा लिया का जाए के, ऐसे बोलते नहीं लोग, माहुर का खा लिया, माहुर मतलब विष होता है। कालकूट, काल माने जो काल नहीं होते हैं वो आकर ले जाते हैं, क्योंकि जब विष आप पी लेंगे तो आप काल के पास जाना शुरू कर देंगे, इसीलिए इसको कालकूट बोला जाता है। प्राणांतक, प्राणांतक, प्राणों का अंत करता है क्या ये विष, प्राणों का अंत कर देता है, इसीलिए इसको प्राणांतक बोला गया है। संगर, संगर मतलब होता है संकट भी समझ लीजिए, संकट से ही, क्योंकि जब हम विष पियेंगे तो संकट हम पर आएगा ही, निश्चित बात है, निश्चित है ना, क्योंकि संगर मतलब होता है संकट, खाई भी इसको कहा जाता है, मतलब जब आप खाई में गिरेंगे तो आपका ख़त्म है कहानी, इसलिए संगर बोला गया है। हलाहल, हलाहल एक बहुत खतरनाक विष था जिसको स्पर्श करने पर आदमी काम भस्म हो जाता था, इसीलिए हलाहल कौन पिया था? भगवान शिव के द्वारा हलाहल को पिया गया था, इसीलिए इसको हलाहल को कौन रोका? क्योंकि जब शिव भगवान हलाहल को पी रहे थे तो पार्वती ने दोनों हाथों से गर्दन को आकर विष, गर्दन के पास आकर अपने हाथों से विष को रोक दिया था, इसीलिए शिव के गले में यहाँ विष का धारण हुआ है, यहाँ पर विष रोके हुए हैं, क्योंकि बहुत खतरनाक विष था, बहुत खतरनाक था, उसको स्पर्श करने पर लोग भस्म हो जाते थे। गरल, गरल माने विष होता है, गरल मतलब लेके गया हमें कहाँ? काल के पास, इसीलिए इसको गरल बोला गया है। समझ गए? ये आपका <clears throat> ये आपका paryayvachi आज पार्ट फाइव था, अभी एक दो पार्ट और जहाँ तक आएगा, इसके बाद आपका paryayvachi ख़त्म हो जाएगा। और ये paryayvachi आपका अच्छे से इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये paryayvachi ट्रिकी paryayvachi है, ट्रिकी के माध्यम से हम इसको पढ़ाने का प्रयास करते हैं, और इसको जिससे एक दो बार पढ़ लीजिएगा आपका तैयार हो जाएगा। मस्त होकर पढ़िएगा दो तीन बार, बहुत लंबा वीडियो ऐसे नहीं, बीस बाईस मिनट का वीडियो बनाते हैं, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब यार कर दीजिए, कर दीजिए, कर दिया करिए कम से कम, और भेज दीजिए, सेंड इसको कर दीजिएगा वीडियो को अपने मित्रों को। इस वीडियो को क्या करोगे, सेंड कर दो, कम से कम सेंड कर दो, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।